हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम छात्रों के लिए नोट्स लेने के महत्व और इसके विभिन्न विधियों के बारे में बताएंगे। नोट्स लेना। नोट्स लेना अध्ययन कौशल की एक श्रृंखला है जो नवीन जानकारी को प्राप्त करने और व्यवस्थित करने, जानकारी को बनाए रखने या आकलन करने की प्रक्रिया में उपयोगी हो सकती है। वे स्मृति संकेत को भी सम्मिलित करते हैं जो सूचनाओं की सूची को बनाने, प्रभावी पाठन करने और एकाग्रता की तकनीकी के साथ साथ कुशलतापूर्वक नोट टेकिंग की अवधारणा का प्रयोग करने में सहाय सहायता करते हैं। यह मान लेना आसान है कि छात्र कक्षा में सुनना, नोट्स लेना और भाग लेना जानते हैं। शिक्षक को सुनने को सिखाने की आवश्यकता नहीं दिखाई दे सकती, क्योंकि यह एक ऐसा कौशल है जिसे बच्चे स्कूल या कॉलेज में प्रवेश करने से पहले स्वाभाविक रूप से विकसित करते हैं और वे समझ सकते हैं कि जैसे विद्यार्थी लिखना सीखता है वैसे वैसे वे नोट लेना भी सीखते हैं या स्वाभाविक रूप से पहचानते हैं कि सीखने की गतिविधियों को में प्रभावी ढंग से कैसे भाग लिया जाए। दुर्भाग्यवश से बात यह नहीं है। कुछ सबसे महत्वपूर्ण बुनियादी अध्ययन कौशलों में से होने के बावजूद आलोचनात्मक पाठन, नोट लेना और स्मृति संकेतों में से स्कूल और कॉलेजों में पढ़ाए जाने वाले सभी कौशलों में से सबसे अधिक उपेक्षित होती है। नोट्स टेकिंग। नोट्स टेकिंग को मूल रूप से सूचनाओं के आकलन के टुकड़ों को व्यवस्थित तरीके से लिखने की प्रक्रिया के रूप में माना जाता है। कॉलेज और विश्वविद्यालय में प्रोफेसर चाहते हैं कि आप व्याख्यान को व्याख्यान से जोड़ें। वे चाहते हैं कि आप क्लास, लेक्चर और रीडिंग असाइनमेंट का आपस में संबंध प्रस्तुत करें। सुनने के बाद नोट टेकिंग सबसे आवश्यक कौशल है जो किसी व्यक्ति की रक्षा में प्रगति और सफलता की गारंटी देता है। कई कारण से प्रभावी नोट लेने भी काफ़ी आवश्यक है, क्योंकि यह सुनने के प्रयास का समर्थन करता है और सबसे अधिक महत्वपूर्ण रूप से यह मौलिक।
मार्गदर्शिका प्रदान करता है। छात्रों छात्रों के लिए नोट का महत्व जो निम्न प्रकार से है। छात्रों को महत्वपूर्ण और अप्रासंगिक जानकारी के बीच अंतर करने में सक्षम होना चाहिए। औपचारिक चर्चा के दौरान छात्रों को हमेशा नोट्स लेने के लिए तैयार रहना चाहिए। जब कोई प्रश्न पूछता है तब नोट्स लेना भी कभी कभी वांछनीय हो, होता है। एक प्रश्न जो एक छात्र को परेशान कर रहा है वही प्रश्न दूसरे को भी परेशान कर रहा है और परिणामी चर्चा मूल्यवान स्पष्टीकरण देगी जिसे नोट्स नोट किया जा सकता है। परिभाषा और उदाहरणों के नोट्स लेना छात्रों को अपनी कक्षाओं में उपयोग की जाने वाली विशेष शब्दावली का पूरा ध्यान देना चाहिए और किसी भी अवधारणा के नोट्स लेने चाहिए जो उनके शिक्षक द्वारा समझाया या प्रस्तुत किया गया हो। छात्रों को जल्द से जल्द विषय में ज्ञान प्राप्त करने के लिए अपने शिक्षक के स्पष्टीकरण और उदाहरण पर ध्यान देना चाहिए। संक्षिप्त व्याख्यान के रूप में नोट्स लेना छात्रों को कक्षा में कही गई बात का शब्दांश रिकॉर्ड बनाने का प्रयास नहीं करना चाहिए। नोट्स का संक्षिप्त व्याकरण बहुत सहायक सहायक होती है। यदि आवश्यक हो तो छात्र नोट्स के पहले पृष्ठ के शीर्ष पर एक कुंजी या शब्दावली रख सकते हैं। नोट्स इतना स्पष्ट होना चाहिए कि दिन या सप्ताह बाद सम, भी इसे समझा जा सके। नोट्स को उचित नाम और तारीख के साथ दर्ज करना चाहिए। समय समय पर नोट्स की समीक्षा करना। नोट्स लेने की विभिन्न विधियाँ जो निम्न प्रकार से हैं। पहला, सक्रिय सुनना। व्याख्याता जो भी कहता है उसे केवल लिखने के बजाय जो कहा जा रहा है उस पर ध्यान दे। दूसरा, पूर्व ज्ञान से जुड़ना। आपको जानकारी को अपने शब्दों में रखने में सक्षम बनाता है। तीसरा, महत्वपूर्ण संकेतों को पहचानना। व्याख्याता पारस्परिक संकेतों की आपूर्ति करते हैं। चौथा, मुख्य विचारों को रिकॉर्ड करना और प्रमुख अवधारणाओं को सुन, सुनने और कैप्चर करने और प्रासंगिक उदाहरण को सुनने के बीच संतुलन बनाना। पांचवा पॉइंट, समीक्षा और संशोधन करना। सामग्री को फिर से देखना, उसे रेखांकित करना और नोट्स फिर से कॉपी करना और संशोधित करना। आपने जो सीखा है उसे याद रखने में आपकी सहायता के तरीके हैं।
इसका निष्कर्ष। पहला, नोट्स लेने के लिए तैयार रहना। सुनिश्चित करें कि आपके पास काम करने के लिए सभी आवश्यक उपकरण हो। दूसरा, लिखते समय कागज़ के एक तरफ का उपयोग करें। प्रत्येक पृष्ठ के शीर्ष पर सभी नोट्स नोटों को लेबल, संख्या और दिनांक दें। चौथा, कोशिश करें कि कहीं गई बात को नोट ना करें। प्रमुख विचारों के लिए अपना ध्यान रखें और उन्हें हस्तक्षेप में लिखें। पांचवा, प्रशिक्षक द्वारा बोर्ड पर जो भी लिखा है उसे कॉपी करें। छठा, संकेतों और संक्षिप्त अक्षरों का प्रयोग करें। जब आप पीछे हो जाते हैं या अपने नोट्स का ट्रैक खो देते हैं तो उपयोग करने के लिए एक प्रतीक बनाएं। आठवां, अपनी कक्षा में जितनी जल्दी हो सके अपने नोट्स की समीक्षा करें। फ्रेंड, आशा करता हूँ कि आप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।